हेलो सर, कैसे हैं आप? बेसिकली आपको याद होगा आपका एक LLP है, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप। तो मेरे लिए ज़रूरी है कि मैं आपको ये बता दूँ कि इस LLP को मेंटेन करने आपको क्या-क्या करना है। तो सर बेसिकली आपके पास में LLP रजिस्ट्रेशन के समय आपको मिला था DIR नंबर, ठीक है, जिसको डिन नंबर बोलते हैं। ये डिन नंबर को रिन्यू हर साल करना बहुत ज़रूरी है और इसका लास्ट डेट अभी 15 अक्टूबर है। अगर इसको नहीं करेंगे रिन्यू तो आपको लगेगा 5000 का पेनल्टी। ये रिन्यू करने के लिए आपको देना होगा आपका photo, PAN card, Aadhaar card और लेटेस्ट बैंक स्टेटमेंट। इसके अलावा LLP को जिंदा रखने के लिए आपको ये दो फॉर्म्स फाइल करने होते हैं, जिसको LLP 11 और LLP 9 बोलते हैं। लोगों को एक गलत फहमी है कि अगर इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर दिया <clears throat> तो आपकी LLP अलाइव है, लेकिन ये बात सही नहीं है। आपको साथ में रजिस्ट्रार ऑफ LLP जो है उसकी भी फाइलिंग करना बहुत ज़रूरी है, वरना आपकी LLP जो है वो कैंसिल हो जाएगी, एक्सपायर हो जाएगी। तो ये फाइलिंग करने आपको क्या-क्या लगेगा ये मैं आपको बताना चाहूँगा। ये फाइलिंग करने के लिए आपको मुझे देना होगा आपका बैंक स्टेटमेंट, LLP का बैंक स्टेटमेंट एक्सेल में। ओके, एक्सेल में होना बहुत ज़रूरी है ताकि हम लोग उसमें अकाउंटिंग कर लें। और जीएसटी का लॉगिन आईडी पासवर्ड अगर आपके पास जीएसटी रजिस्ट्रेशन है तो, अगर मैंने ही करवाया है तो कोई चिंता की बात नहीं, वो मैं मैनेज करता हूँ। DIR KYC का जो रिन्यूअल कॉस्ट है मार्केट के अंदर वो पाँच हज़ार रुपये तक लोग लेते हैं, लेकिन हम लोग सिर्फ थाउजेंड रुपीज़ लेते हैं <clears throat> और अगर आप उसको नेक्स्ट ईयर करवाते हैं तो five hundred. LLP 11 और LLP 15 का लोग, सॉरी, LLP 11 और LLP 9 का लोग पाँच हज़ार लेते हैं, हम पंद्रह सौ पंद्रह सौ लेते हैं। ऑडिट चार्जेस नहीं आएंगे आपको। अकाउंटिंग चार्जेस प्राइवेट अकाउंटेंट तीन हज़ार रुपये महीने के लेते हैं, हम लोग सात सौ रुपये ले रहे हैं। इनकम टैक्स रिटर्न जो है LLP का वो काफ़ी बड़ा होता है, फिफ्टी सिक्सटी पेजेस का होता है, तो उसका लोग दस हज़ार लेते हैं पर हम थ्री थाउजेंड लेते हैं। पूरे साल में आपको एक ही बार देना है। तो अज्यूमिंग कि आपके दो डायरेक्टर्स हैं जिसका डिन नंबर आपको रिन्यू करना है, प्लस आपको LLP का फॉर्म 11 फॉर्म 9 फाइल करना है, प्लस उसकी अकाउंटिंग करनी है और इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना है, तो आपको अप्रॉक्सीमेट खर्चा तेरह हज़ार रुपये तक आ रहा है। और हम लोग एक्सपेक्ट करेंगे कि आप ये एडवांस में दें और आप उसको, आप चाहते हैं काम शुरू हो तो आप अपना बैंक स्टेटमेंट दे दें LLP का। बेसिकली ये अगर आप नहीं करवाते हैं तो अल्टीमेटली आपकी LLP जो है वो डी रजिस्टर हो जाएगी, ओके, और क्लोज हो जाएगी। तो अगर आप इस बारे में और मुझसे डिस्कशन करना चाहते हैं तो मेरा नंबर स्क्रीन पे दिया हुआ है। मेरी रिक्वेस्ट है कि आपको जो भी इसमें डिसीजन करना है वो आप जल्द से जल्द करें। अगर आप फाइलिंग नहीं करवाते और आपकी LLP बंद हो जाती है तो इसके लिए आप ही रिस्पॉन्सिबल रहेंगे। Thank you for watching, bye bye, take care.